नमस्कार दोस्तों, मैं हूं aashish luniya और आप देख रहे हैं all talent civil. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Kitchan stend के बारे में।
तो मैं ही बना लूँ।
आप जो सेंटिंग देख रहे हैं वो Kitchan stend की सेंटिंग है। हालांकि आपने बहुत सी जगह में देखा होगा Kitchan stend कुछ अलग प्रकार से बनाया जाता है, जो दीवार करके या चार इंची वाल करके उस पर पत्थर रखा जाता है, उसके बाद में फिर स्टैंड बनाया जाता है पत्थर रखने के बाद में। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ अलग है, इस यहाँ दीवार उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा आप RCC work कर दीजिए सेंटिंग लगा के। इसी प्रकार जहाँ दीवारों जहाँ उठती है Kitchan stend की, वो जगह आपकी पूरी खाली मिल जाएगी। यहाँ पे जगह भी काफ़ी निकल जाती है। तो दोस्तों सबसे सस्ता और सबसे अच्छा काम मैं इसी को मानता हूँ। सीधा सेंटिंग लगा के आप RCC work कर दीजिए। यहाँ पे आपको ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है। यहाँ पे कुछ वेस्टेज सरिये का भी बन जाता है, जो सरिये होन वेस्टेज पड़े रहते हैं उसका स्टैंड आप बनवा सकते हो, कोई ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर भी कुछ वेस्टेज सरिये का ही स्टैंड बना हुआ है, जो कि काफ़ी मजबूत भी रहता है और कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है इसमें। और दोस्तों दूसरी फ़ायदेमंद चीज़ ये है कि यहाँ पे हमें जगह भी काफ़ी मिल जाती है। नीचे कुछ भी आप काम कर सकते हैं या कुछ भी सामान आप रख सकते हैं, नीचे की पूरी जगह खाली मिल जाती है। इसके ऊपर आप ग्रेनाइट पत्थर या मार्बल पत्थर लगा के आप एक अच्छा किचन इसे बना सकते हैं, जो कि बहुत ही काफ़ी मजबूत भी रहता है और काफ़ी सस्ता भी रहता है। दीवार वाले किचन के मुकाबले उसमें कुछ इससे थोड़ा ज़्यादा खर्चा आता है।
आजकल।
और इस प्रकार आप इसमें RCC work कर सकते हैं। खूब से खूब दो इंची या ढाई इंची इसमें गिट्टी का माल जो होता है वो डाल दीजिए आप। रेत, गिट्टी, सीमेंट का मिक्स करके इसे दो से ढाई इंची में ढलाई कर दीजिए, इस पे काम कर दीजिए, जो कि काफ़ी इसके लिए काफ़ी होता है। और दोस्तों Kitchan stend की ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई दोस्तों बत्तीस इंच या तैंतीस इंच के ऊपर भी नहीं रहना चाहिए, ना ही बत्तीस तैंतीस इंच के नीचे होना चाहिए, क्योंकि अगर ऊपर या नीचे अगर रहा बत्तीस या तैंतीस इंच से तो यहाँ काम करने में कुछ दिक्कत आती है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि आप Kitchan stend की हाइट खूब से खूब बत्तीस इंच या तैंतीस इंच ही रखें, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल होता है। और दोस्तों अब बात करें यहाँ की कि यहाँ पर क्या होने वाला है, तो आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर Kitchan stend या RCC work होने के बाद में जब बिल्डिंग फाइनल होगा तो यहाँ पे ग्रेनाइट या मार्बल पत्थर यहाँ पे रखा जाएगा।
और नीचे जो खाली जगह है वहाँ पर प्लाईवुड के ताक बना दिए जाएंगे, जो कि सामान हमारा जो भी है वहाँ रख सके कंफर्टेबल अच्छी तरीके से पूरा सामान रखा जा सके और जगह भी बेकार ना जाए। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको ये कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और किन लोगों को ये स्टैंड पसंद आया कमेंट ज़रूर करिएगा। और मैं इसी तरह की वीडियो बनाते रहता हूँ, लाते रहता हूँ। नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तब तक आप ये स्टैंड को अच्छी तरीके से देख लीजिए। इसके चारों तरफ से फुटेज आपको बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके।